दोस्तों, मैं हूं Aman Kaushik और बात करते हैं खबीब की प्रेस कॉन्फ्रेंस की। और जो हमने बनाई थी वीडियो चार दिन पहले, हमसे बात कर रहे थे कैसे इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में वो अपने बिजनेस प्लान को बताएंगे और शायद बताएंगे अपने अपने फाइटिंग प्लान के बारे में। तो जो उसमें से न्यूज़ निकल के आ रही है उनके बारे में बात करते हैं एक एक करके। सबसे पहले तो ये कि अब उन्होंने बताया कि उनका जो अब नेक्स्ट गोल है, लाइफ का जो बड़ा गोल है, वो है कि MMA एक ओलंपिक स्पोर्ट बन जाए और इसके लिए वो काम कर रहे हैं। वो मिलने वाले हैं ओलंपिक कमेटी के प्रेसिडेंट से और वो उनको बताएंगे कैसे कि MMA एक बड़ा स्पोर्ट बन सकता है ओलंपिक्स के अंदर, जो कि बहुत ही एक बड़ी बात होगी। बॉक्सिंग भी है अभी ओलंपिक्स में है और I think अब टाइम आ गया है कि MMA भी वहाँ पहुँच जाए, ताकि एक एक ग्लोबल लेवल पे वो हो जाए कि हाँ ये बेस्ट वर्ल्ड का बेस्ट फाइटर है इस वेट डिवीजन में। क्योंकि अभी क्या है, हमें बहुत सारे हमारे पास वेट डिवीजन्स हैं और उनके बाद हमारे पास बहुत सारे हमारे पास MMA प्रमोशंस हैं। तो ये कहना बहुत मुश्किल है कि हालांकि UFC बेस्ट प्रमोशन है, बट एक वो होता है ना कि भाई ये फाइटर बेलाटोर का है, ये फाइटर वन एफ सी का है और क्या हम ये कर सकते हैं सुपर फाइट। तो I think ये बहुत ही अच्छा आइडिया है। और ये जो न्यूज़ थी वो ऑब्वियसली आपको पता होगी कि उन्होंने एक एक लोकल वहाँ पे गोरिल्ला फाइटिंग चैम्पियनशिप, एक एक MMA प्रमोशन है, एक कंपनी है, वो उन्होंने परचेज़ कर ली थी और उन्होंने उसको एक नया नाम दिया है ईगल फाइटिंग चैम्पियनशिप। उनकी प्लान्स है कि वो कैसे चाहते हैं कि ये जो फाइट्स हैं इस नए प्रमोशन की, इस नई कंपनी की, वो UFC के थ्रू वो लाइव आए। अगर आप, आपको पता होगा, आपको UFC है वो बहुत सारे लोकल फाइट प्रमोशन को वो प्रमोट करती है, उनको वो लाइव टेलीकास्ट करती है अपने ESPN पे। तो वो चाहते हैं कि एक ऐसा एक वो मीडिया बने कि जो फाइटर्स लड़ रहे हैं उनकी इस नई MMA प्रमोशन के लिए, ईगल फाइटिंग चैम्पियनशिप के लिए, उनको मौका मिले खेलने का UFC के लिए भी, जो अच्छे फाइटर्स हैं। तो ये एक बहुत ही उनके लिए, ये एक शायद एक बहुत बड़ा, बड़ा उनके लिए मेजर एक बिजनेस वेंचर है जिसमें वो अब काम करने वाले हैं। अब बात है कि उनकी कब वो मिलेंगे Dana white से। तो जैसे कि हमने बताया था पिछले वीडियो में कि वो मिलने वाले हैं Dana white से, और जैसा कि वो अब आने वाले हैं अबू धाबी में, जो कार्ड होने वाला है कॉनर वर्सेस डस्टिन पोरिये, उसके आसपास वो मिलेंगे Dana white से। क्योंकि अब तक Dana white USA में थे, लगातार हर वीक फाइट हो रही थी, तो जो मुझे लग रहा था कि शायद कि अभी तो वो नहीं मिल पाएंगे। तो जब Dana white पहुंचेंगे अबू धाबी में नेक्स्ट कार्ड के लिए, जो कि है यानी कि नेक्स्ट नेक्स्ट कार्ड के लिए जो कि है कॉनर वर्सेस डस्टिन पोरिये, उसके आसपास वो मिलेंगे। और शायद वो जो मेन इवेंट है, जो कि पूरा वो कार्ड, वो भी वो भी इसमें वो अटेंड करेंगे as a as a viewer, as a watcher, क्योंकि उस फाइट कार्ड में उनका एक टीममेट शायद अभी खेलने वाला है, तो शायद वो उस उस फाइट को देखेंगे, लाइव देखेंगे। बहुत इंटरेस्टिंग रहेगा। uh, वो कह रहे थे कैसे कि UFC हमेशा जान बूझ के ऐसा वो बनाती है कंडीशन की कहीं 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 ना कहीं एक फाइटर का कन्फ्रंटेशन हो, कॉर्नर वहीं पे होंगे, वहाँ पे हबीब भी होंगे, तो चीज़ें बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली हैं। और सबसे आखिर में उन्होंने बताया कि अगर उनकी मदर उन्हें परमिशन देती हैं तो शायद वो एक बार फिर से खेलेंगे, और जो कि हम शायद वो पहले से वो सबको बता रहे हैं कि अगर उनकी मदर परमिशन देती है तो डेफिनेटली वो खेलेंगे। तो यहाँ पे एक तरीके से वो कह रहे हैं कि उन्होंने अब तक विंडो अपनी बंद नहीं की है, वो वापस आ सकते हैं। बट जैसे कि उन्होंने बताया था कि अब वापस से खेलना या तो कॉर्नर से या फिर पोरी से उनके लिए बहुत ही मुश्किल होगा, क्योंकि ऑलरेडी वो उन्हें हरा चुके हैं, तो उनके लिए कुछ नया चैलेंज नहीं है। बट अगर UFC उसको किसी और तरीके से पीनो पेश करती है कि माई चांस थी एक कुछ भी, और हालांकि अभी भी वहाँ पे बहुत सारे वहाँ पर चीज़ें हैं जो बाकी हैं, टोनी फर्गसन फाइट है, जीएसपी फाइट है, या वेल्टर वेट एक जंप है जो कर सकते हैं। बट आई थिंक यहाँ पे शायद पहली बार एक मुझे होप लगी है कि जब वो कह रहे हैं कि अगर मुझे परमिशन मिलती है तो मैं ज़रूर you know खेलूँगा, पर कुछ इंटरेस्टिंग मैच के लिए, ये नहीं कि आप फिर से रीमैच कर लीजिए पोरिये के साथ या कॉर्नर के साथ, वो उसमें कुछ मज़ा नहीं आएगा। बट यहाँ पे बहुत ही अच्छी बात यह है कि उन्होंने ऐसा कुछ ड्रास्टिक कुछ वो नहीं बताया, बट सबसे बड़ी बात यह कि वो अब मिलेंगे Dana white से, और जो अब इवेंट है जो होने वाला है अबू धाबी में UFC 257, वो एक बहुत ही एक बड़ा इवेंट बन जाए, क्योंकि वहाँ उसमें इमेजिन कीजिए अगर मान लें कॉर्नर जीतते हैं और वहाँ पे ऑडियंस में हबीब बैठे हैं और जीतने के बाद कॉर्नर उनको बोलते हैं कि Khabib you are next, it will be like एक फ़न होगा, राइट। हालांकि अभी भी वो ट्विटर पे कॉर्नर उनको कह रहे हैं कि अभी कि वो भाग रहे हैं गेम से, वो उनको उनसे नहीं फाइट करना चाहते। बट अगेन जब वो फेस टू फेस होंगे एक बड़ा इंटरेस्टिंग होगा, क्योंकि अबू धाबी अगर देखा जाए तो एक तरीके से हबीब का एक हबीब का वो वो प्लेस है, वहाँ पे सारे हबीब के लोग हैं, वहाँ पे हबीब का वहाँ पे पूरा वहाँ पे टीम है। तो आई थिंक बड़ा इंटरेस्टिंग होगा कैसे वो वो सीन क्रिएट होगा। और जैसे कि होता है हर फाइट से पहले कि मान लीजिए पीछे बैक स्टेज पे कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ हो सकता है, तो ओवरऑल आई थिंक ये बहुत ही फन इवेंट होगा अगर वहाँ पे हबीब पहुँचते हैं फाइट से पहले और वो फाइट लाइव देखते हैं। बट अमेजिंग, ये ये बहुत ही अच्छी न्यूज़ है मेरे हिसाब से, क्योंकि जब वो देखेंगे कितना लोगों का कितना हाइप है, लोग अब शायद इस फाइट में जो कि होने वाली है अबू धाबी में, शायद इसमें फैंस भी होंगे, तो ये बड़ा ही इंटरेस्टिंग होगा कि अगर फैंस आ पाए इस फाइट में और हबीब भी होए, एक बहुत ही एक हिस्टोरिक ये इवेंट बन सकता है। तो दोस्तों ये था हमारा पूरा अपडेट हबीब के बारे में कि क्या उन्होंने कहा इस पूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस में। ओवरऑल आई थिंक जो पूरा मोटो था वो ये था कि वो अपने प्लान्स बता रहे थे और उन्हें कुछ क्वेश्चंस एड्रेस किए अपने फाइटिंग करियर के बारे में।